So hello guys, I am AkashKRavi और आज के इस Video में हम यहाँ पर DaVinci Resolve के Color Page के अंदर local grade and remote grade को बहुत ही इन डेप्थ देखने वाले हैं। ये यहाँ पर होते क्या हैं एंड इनमें डिफरेंस क्या है, वो सारी चीजें हम इस Video में क्लियर करेंगे। तो चलो Video स्टार्ट करते हैं और इसे समझते हैं। So now let's talk about local grade versus remote grade in color page. ये यहाँ हमारे Color Page में क्या होते हैं, ये यहाँ कैसे काम करते हैं और ये कैसे एक दूसरे से अलग हैं, वो सारी चीजें हम यहाँ डिस्कस करेंगे। तो पहली बात तो ये है कि अभी तक हमने जो भी यहाँ Color Grading किया हुआ है वो सारे यहाँ Local ग्रेड्स थे। मतलब जिस भी फुटेज या क्लिप पर हमने कोई कलर ग्रेड अप्लाई किया है उसे अभी तक हमने लोकली किया है, यानी कि Local ग्रेड उस पर अप्लाई किया है। अब ये Local ग्रेड क्या होता है? Local ग्रेड सिंपली हम उसे कहते हैं जब हम यहाँ पर कोई एक क्लिप को यहाँ कलर ग्रेड कर रहे होते हैं। Like in this case you can see मेरे पास अपने एडिट टैब में यहाँ बहुत सारे फुटेज हैं, ठीक है, और ये यहाँ पर इस तरह से स्प्लिट या फिर कट करके रखे हुए हैं और यही सारे क्लिप्स हमारे Color Page में यहाँ शो हो रहे हैं, राइट। और मान लेते हैं कि इन सारे क्लिप्स को यहाँ मुझे कलर ग्रेड करना है, ठीक है। सो हम नॉर्मली यहाँ क्या करते हैं, अपने किसी क्लिप को यहाँ सिलेक्ट करते हैं और इस तरह से उसे कलर ग्रेड करते हैं। लाइक मैं यहाँ पर जाऊंगा और इसे पहले रेक सेवन नाइन में यहाँ इसे कन्वर्ट करूंगा, लाइक यहाँ कलर स्पेस ट्रांसफॉर्म में डालूंगा और यहाँ से इसे सही कलर स्पेस में यहाँ कन्वर्ट करूंगा। ये हो गया हमारा conversion from log to rec seven nine. उसके बाद मान लेते हैं मैं यहाँ पर ऑल्ट एस करूंगा और यहाँ पर कुछ और चीजें करूंगा, लाइक प्राइमरीज में जाके यहाँ इसके गेन को मैं इस तरह से बढ़ाऊंगा, शेडोज डाउन करूंगा थोड़ा सा, ठीक है, ऑफसेट में थोड़ा सा यहाँ बढ़ाऊंगा और यहाँ पर गैमा में मैं थोड़ा सा यहाँ रेड ऐड करूंगा और इसके बाद थोड़ा सा टेम्परेचर मैं इंक्रीज करूंगा और टिंट में थोड़ा सा प्लस करूंगा इस तरह से, और कर्व्स में जाकर थोड़ा सा इसे ब्राइट करूंगा, ठीक है। मान लेते हैं ये हमारा Color Grading यहाँ डन है। सो अभी तक हम यहाँ अपने इंडिविजुअल क्लिप को यहाँ कलर ग्रेड कर रहे थे और इन केस अगर हमें इसी क्लिप का कलर ग्रेड अप्लाई करना पड़ता था किसी दूसरे क्लिप में, तो हम यहाँ पर गैलरी स्टिल्स, पावर ग्रेड्स या फिर colour grade copy and paste करते थे और उससे हमारा सारा क्लिप्स यहाँ पर कलर ग्रेड होता था, ठीक है। लाइक अभी मेरा ये एक, एक शॉट है जिसे मैंने यहाँ कलर ग्रेड किया हुआ है बेसिकली, और ये सारे भी शॉट्स यहाँ पर वही सेम स्पॉट और वही सेम प्लेस के हैं। तो I know कि मुझे इन सारे शॉट्स को भी यहाँ इसी तरह से यहाँ पर कलर ग्रेड करना होगा। तो मैं यहाँ पर सिंपली क्या कर सकता हूँ, इसी का कलर ग्रेड इस पर कॉपी पेस्ट कर सकता हूँ, ठीक है, जो कि हम सिंपली अपने किसी लॉग फुटेज को यहाँ सिलेक्ट करेंगे इस पर हमें कलर ग्रेड अप्लाई करना है और वहां पर रहते हुए अपने मिडिल माउस बटन से यहाँ अपने कलर ग्रेडेड फुटेज पर क्लिक करेंगे और ये हमारा सेम कलर ग्रेड यहाँ कॉपी पेस्ट हो जाएगा, ठीक है। सो हम यहाँ पर इसी तरह से काम करते थे और अपने फुटेज को वन बाय वन यहाँ कलर ग्रेड करते थे या फिर उसके कलर्स को यहाँ अपने अदर फुटेज पर कॉपी पेस्ट करते थे, और ये सारी चीजें हम यहाँ इंडिविजुअली करते थे यानी कि लोकली करते थे। सो अपने एक क्लिप को यहाँ सिलेक्ट करना और उसे कलर ग्रेड करना यहाँ कहलाता है Local Grade, जहां पर सिंपली अपने हम किसी स्पेसिफिक फुटेज को यहाँ कलर ग्रेड कर रहे होते हैं, ठीक है। नो मैटर कि हम बाद में जाकर उसका कलर ग्रेड किसी पर कॉपी पेस्ट करेंगे, हम यहाँ लोकली कर रहे होते थे अभी तक, ठीक है। सो यही है हमारा Local Grades. अब यहाँ Remote Grade क्या होते हैं वो हम यहाँ पर देख लेते हैं। सो इसके लिए मैं यहाँ पर अपना कोई दूसरा प्रोजेक्ट यहाँ पर ओपन कर रहा हूँ जहां पर आपको मैं इसे अच्छे तरीके से समझा सकूं, ठीक है। तो you can see मेरा अभी ये एक TIMELINE है और यहाँ पर मैंने एक यूट्यूब Video का इंट्रो रखा हुआ है, ठीक है। और you know कि ये जो फुटेज है वो मैंने एक जगह बैठकर यहाँ शूट किया हुआ है। सो इसका जो फुटेज होगा वो यहाँ पर सेम होगा, बस इसके अंदर जो भी मैंने गलतियां की होंगी उसको मैंने यहाँ कट आउट किया होगा, ठीक है, you know that. सो यहाँ पर ये फुटेज है जिसका यहाँ पर नेम है M V I one four five three और you can see ये सारा फुटेज यहाँ पर वही है। सो we know कि ये जो फुटेज है वो यहाँ पर एक ही फुटेज था और इसका मैंने यहाँ पर कटआउट रखा हुआ है। सो अगर अब मैं इसी TIMELINE को यहाँ पर ओपन करते हुए यहाँ अपने Color Page पर शिफ्ट करूं इस तरह से और अभी अपने Color Page को देखूं तो यहाँ पर हमें छह अलग-अलग क्लिप दिखाई दे रहे हैं अपने क्लिप्स टैब में, ओके। और यहाँ इन छह क्लिप्स पर हमने ये कलर ग्रेड अप्लाई किया हुआ है जो कि मैंने इन सारे नोट्स से यहाँ कलर ग्रेड किया हुआ है। You can see ये है लॉग एंड ये है हमारा फाइनल लुक, ओके। सो ये छह क्लिप्स यहाँ पर दिखा रहे हैं अभी हमें, वो हमारे एक ही फुटेज के कटआउट है जो कि आपको पता है, ठीक है। सो अगर मान लेते हैं कि ये जो फुटेज है वो यहाँ पर कटआउट रहता और यहाँ पर ये इस तरह से लॉग में रहता, इस तरह से, ठीक है। तो अभी हमारे सारे फुटेज यहाँ लॉग में है, ओके। मैंने सारे को यहाँ रिसेट कर दिया है। तो अभी यहाँ पर ये फ्लैट है और मुझे इसे फ्रॉम द स्क्रैच यहाँ कलर ग्रेड करना पड़ेगा, ठीक है। तो एक वे तो यहाँ ये हो जाएगा कि हम अपने किसी एक क्लिप को यहाँ चुने और वहां पर कलर ग्रेड करते हुए जाएं। लाइक मान लेते हैं उसी तरह से, लाइक मैं यहाँ पर इसे पहले ट्रांसफॉर्म करूंगा लॉग से नॉर्मल इमेज में, ठीक है, Rec seven nine and gamma two point four, ये हो गया हमारा कन्वर्जन। उसके बाद मान लेते हैं मैं थोड़ा सा इसका ब्राइटनेस वगैरह बढ़ा रहा हूँ, मिड टोन्स हाईलाइट्स वगैरह, ठीक है। जस्ट क्विकली मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ। उसके बाद थोड़ा सा मैं इसका सैचुरेशन बढ़ा रहा हूँ, लाइक 56, एंड टेम्परेचर हम बढ़ाएंगे यहाँ के थोड़ा सा लाइक 220, ओके। एंड टिंट थोड़ा सा मैं इस तरह से माइनस टेन रख रहा हूँ, ओके। तो ये हमारा अभी तक का कलर ग्रेड है बिफोर एंड आफ्टर, ठीक है। उसके बाद मान लेते हैं एक और नोड ऐड किया मैंने यहाँ और यहाँ पर थोड़ा सा मैं इसे कलर ग्रेड कर रहा हूँ इस तरह से, ठीक है।
इस तरह से लुकिंग गुड। और थोड़ा सा मैं इसका ऑफसेट यहाँ इंक्रीज कर रहा हूँ और थोड़ा सा इसे मैं एक लुक यहाँ दे रहा हूँ लाइक दिस। ओके, सैचुरेशन मैं थोड़ा सा यहाँ पर आगे बढ़ा रहा हूँ अपने थर्ड वाले नोड में आकर 60 कर रहा हूँ। सो अभी तक हम यहाँ पर डन है। I know कि थोड़ा सा ये बेसिक सा है पर यहाँ पर ये डन है। तो बेसिकली अगर हम यहाँ Local Grade कर रहे होते तो हम यहाँ यही अप्रोच प्रीफर करते और इसके बाद हमें इसका सारा कलर ग्रेड एंड सारा जो भी नोड्स है वो हमें कॉपी पेस्ट करना होता इन सारे अदर फुटेज पर। तो हम यहाँ पर सिंपली इन्हें सेलेक्ट करते और यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर सकते थे इस तरह से, और ये हमारा कलर ग्रेडिंग यहाँ डन हो जाता। ठीक है, सो हम यहाँ ये करने के बजाय अभी तो हमारे पास चार पाँच छह फुटेज है जो कि हम इजीली यहाँ पर कर सकते हैं अगर हम चाहें तो। ठीक है, बट व्हाट इफ कि अगर हमारे पास किसी एक कैमरा का 100, 150, 200 फुटेज रहे जो कि हमें क्लाइंट से मिले और क्लाइंट हमें बार बार रिवीजन और लुक चेंज करने के लिए बोलता रहे, तो हम उस केस में यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं Remote Grade. एंड ये Remote Grade क्या होता है, let me explain you. So अभी मैं यहाँ इस क्लिप पर राइट क्लिक करूंगा और यहाँ से Remote Grade इनेबल करूंगा। यहाँ पर ये ऑप्शन है यूज Remote Grades। जैसे ही हम यहाँ इसे क्लिक करते हैं हमारा सारा फुटेज यहाँ रीसेट हो जाएगा और इन फुटेज के क्लिप के नीचे यहाँ नाम के साथ ये एरो आइकन नजर आएगा जो यहाँ बता रहा है कि हाँ ये जो फुटेज है उस पर अभी Remote Grade इनेबल्ड है। ठीक है, सो अब मैं दोबारा यहाँ अपने क्लिप वन को सिलेक्ट करूं और यहाँ पर सेम कलर ग्रेड अप्लाई करूं इस तरह से। जल्दी मैं कर लेता हूं इसे। ओके, और मैं सिंपली यहाँ पर एक लट अप्लाई कर रहा हूं अभी के लिए आपको समझाने के लिए, लाइक दिस। और यहाँ पर मैं इसका गेन डाउन कर रहा हूँ 0.5 और ये हमारा कलर ग्रेड है बेसिकली। ठीक है, सो यू कैन सी अभी हमने अपने क्लिप वन पर ये कलर ग्रेड अप्लाई किया है और इसके साथ जो भी यहाँ नोड्स हमने अप्लाई किए हुए हैं इस क्लिप पर वो हमारे सारे क्लिप पर यहाँ अप्लाई हो गए हैं। सो यही है हमारा remote grade option. Remote grade enable करने पर हमारा एक फुटेज या फिर एक मीडिया जिसका हमने सेवरल यानी कि बहुत सारा क्लिप्स यहाँ कट आउट करके रखा हुआ होगा वो सारे एक साथ यहाँ कलर ग्रेड हो सकते हैं। ठीक है, बट शर्त यहाँ यही है कि वो सारे जो क्लिप यहाँ है वो यहाँ एक ही सोर्स मीडिया यानी कि एक ही फुटेज से आने चाहिए। लाइक इन दिस केस जो भी हमारा यहाँ कट आउट करके रखा हुआ है फुटेज वो हमारा एक ही मीडिया से यहाँ है, बस हमने इसे यहाँ स्प्लिट या फिर कट आउट करके रखा हुआ है। लाइक अगर मैं आपको रॉ फुटेज दिखाऊं, सो मान लेते हैं uh, ये वाला फुटेज। ठीक है, सो यू कैन सी अभी मेरा ये फुटेज यहाँ ऑन है और अभी ये जो फुटेज है वो यहाँ पर इतना लंबा है। मैंने यहाँ पर इतना ब्लूपर्स, इतना रिटेक्स लिया है जो कि यहाँ कंप्लीटली रॉ है और ये फुटेज यहाँ चौदह मिनट का है जो कि मैंने एक ही टेक पर बहुत सारे यूट्यूब का इंट्रो इसी फुटेज में शूट कर लिया। ठीक है, एंड उसके बाद मैंने वीडियोस के अनुसार इसे कट आउट करके यूज किया। सो उसी तरह से यहाँ पर भी ये सारे फुटेज रखे हुए हैं जहां पर मैंने अपना कैमरा ऑन किया और एक ही टेक पर वो सारे इंट्रो रिकॉर्ड कर लिए, वो सारे लाइन्स या फिर टेक्स रिकॉर्ड कर लिए जो कि मुझे अपने पोस्ट प्रोडक्शन या फिर आगे के एडिट के लिए काम में आएंगे इन डिफरेंट प्रोजेक्ट्स।
ठीक है। सो कंडीशन यहाँ पर सेम है कि आपका जो भी क्लिप्स है वो यहाँ एक ही सोर्स फाइल यानी कि एक ही फुटेज का होना चाहिए, चाहे वो यहाँ पर कितना भी कटआउट हो, कितना भी यहाँ स्प्लिट किया हुआ हो, हजार कॉपी भी यहाँ पर होगा तो यहाँ पर स्टिल ये काम करेगा। लाइक अभी मैंने यहाँ पांच छह कट्स और लगा दिए, अब मैं यहाँ पर अपने Color Page पर जाऊंगा तो अभी भी ये सारे क्लिप पर जो भी मैंने यहाँ कटआउट किया हुआ है अगेन उस पर भी यहाँ ये Remote Grade अप्लाइड होगा, ठीक है। सो इस तरह से Color Page के अंदर हमारा remote grade and local grade काम करता है। बट यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि अगर मान लेते हैं कि मेरा कोई फुटेज है और मुझे यहाँ से इस पांच नंबर वाले फुटेज को यहाँ किसी और लुक में यहाँ कन्वर्ट करना है, लाइक मुझे यहाँ ब्लैक एंड व्हाइट करना है इसे, तो अगर मैं मान लेते हैं एक और नोड ऐड करूँ यहाँ इस फिफ्थ वाले क्लिप पर और यहाँ से इसका सैचुरेशन मैं डाउन कर दूं, जीरो कर दूं, तो यहाँ पर ये ब्लैक एंड व्हाइट हो गया हमारा फिफ्थ क्लिप। बट क्योंकि इस क्लिप पर अभी Remote Grade अप्लाइड है, इनेबल्ड है, इसलिए इस क्लिप का सोर्स फाइल यानी कि इससे जुड़े हुए सारे क्लिप्स यहाँ पर ब्लैक एंड व्हाइट हो जाएंगे, ठीक है। तो इसका उपाय क्या है कि अगर किसी फुटेज के डिफरेंट क्लिप पर Remote Grade इनेबल्ड है और हमें किसी स्पेसिफिक क्लिप को छेड़ना है, सिर्फ इस क्लिप को, हालांकि इसमें Remote Grade इनेबल्ड हो पर भी इसे छेड़ना है और बाकी के यहाँ जो फुटेज है वो यहाँ पर डिस्टर्ब ना हो, तो उसके लिए यहाँ एक उपाय है जो कि यहाँ पर सिंपल है। आप इस पर जस्ट राइट क्लिक कीजिए और यहाँ से copy remote grades to local करिए, ठीक है। एंड अब अगर आप यहाँ कोई और नोड ऐड करें और यहाँ से इसे ब्लैक एंड व्हाइट करेंगे अपने इस फिफ्थ वाले क्लिप को, तो यहाँ पर हमारा जो भी अदर क्लिप्स था जहां पर हमने Remote Grade इनेबल्ड किया होगा वो यहाँ डिस्टर्ब नहीं होंगे। यू कैन सी सिर्फ हमारा यहाँ फिफ्थ क्लिप छेड़ा गया है, ठीक है। So guys that is it for the video. अगर आपको ये Video पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें। तब तक के लिए हम मिलते हैं हमारे अगले Video में, and till then it's peace out.